Hi everyone, welcome to JR Juniors. कैसे हो बच्चे लोग, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? दोस्तों मेरा नाम है राहुल जयसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस खूबसूरत से चैनल में जिसका नाम है JR Juniors. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस चैनल पे छोटे बच्चे जो होते हैं, जो लगभग फिफ्थ स्टैंडर्ड और उसके बिलो के जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको हम लोग यहाँ पे बेहतरीन तरीके से पढ़ाते हैं। बाकी जो हमारे बड़े बच्चे होते हैं छठवीं से लेकर बारहवीं तक, उसके लिए सेपरेट चैनल है हमारा जे आर ट्यूटोरियल्स नाम का, जिसपे लगभग वन मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो thank you so much for your support. हमारा वन मिलियन कंप्लीट हो गया, यानी दस लाख लोग हमसे जुड़ चुके हैं। काफी ज्यादा अच्छा लगता है, इतने सारे लोग महाराष्ट्र से हमसे जुड़े हुए हैं और भी ऐसे अलग-अलग देश के कोने से जुड़े हुए हैं, तो काफी अच्छा लगता है। लेकिन यार मैं चाहता हूं कि यार इस चैनल पे भी आप सभी बच्चे लोग का जो कम्युनिटी है ना, वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाए। यहां नहीं कि यहां पे भी आप सभी लोग को शेयर करके बता दो, इस चैनल पे भी हम लोग पढ़ा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। और पिछले दो तीन दिन से वीडियो नहीं डालने का रीजन भी यही था कि वन मिलियन कंप्लीट हुआ तो बहुत सारे और भी चीजें होती है ना करने के लिए, तो वो हम लोग उसमें थोड़े बिजी हो गए थे। तो कोई बात नहीं, अब से रेगुलर वीडियो आएंगे, तो कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, चलेगा। तो ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हम लाए हैं आज अगेन पांचवी के लिए फिफ्थ स्टैंडर्ड मैथ्स का चैप्टर नंबर नाइन हमारा चल रहा था, जिसका नाम है डेसिमल फ्रैक्शन। आज लाए हैं चौथा लेक्चर और इसमें हम लोग एक और बेहतरीन प्रैक्टिस सेट को यानी प्रॉब्लम सेट जो है आपका, इसको सॉल्व करवाएंगे। लेकिन ये टॉपिक क्या है, क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, तो आज का जो टॉपिक है वो है दोस्तों यूज ऑफ डेसिमल फ्रैक्शन। देखो हमने समझ लिया था कि डेसिमल फ्रैक्शन क्या होता है, ठीक है, डेसिमल वर्ड्स, डेसिमल को कैसे हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, उसका प्लेस वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, ये सभी चीज ऑलरेडी हमने डिस्कस की थी, आपको पता है, करेक्ट। लेकिन बात ये हो जाती है कि ये जो डेसिमल फ्रैक्शन है इसका रियल मायने में यूज क्या है, क्या तरीका है इसको यूज करने का और कहां कहां हमें यूज करना है, तो वो हम लोग सीखेंगे। तो सीखने के पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को जानना जरूरी है। जैसे कि यहां पे आप देखो तो एक रुपए का मतलब होता है सौ पैसा, ये आप जानते होंगे एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, सौ पैसे होते हैं, ठीक है, यानी सौ पैसे जब मिलते हैं तब जाके एक रुपया बनता है, ये आप जानते हो। उसके अलावा एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, मतलब सेंटीमीटर आपको पता है स्केल में वन सेंटीमीटर टू सेंटीमीटर के लाइनिंग्स होते हैं स्केल में, ठीक है। तो वो जो सेंटीमीटर है, अगर सौ सेंटीमीटर एक साथ मिलेंगे तो उतना बड़ा जो रहेगा वो क्या रहेगा, वन मीटर रहेगा, हम उसको एम से डिनोट करते हैं, वन मीटर। उसके अलावा वन किलोमीटर का मतलब क्या होता है, एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, यानी वन मीटर करके ऐसे हजार मीटर अगर एक साथ आ जाएंगे तो हजार मीटर मिलके कितना बनेगा, एक किलोमीटर बनेगा। जैसे हम लोग डिस्टेंस जाते हैं, रोड पे ट्रैवल करते हैं, तो अक्सर हम लोग किलोमीटर में मेजर करते हैं, तो हजार मीटर बनके एक किलोमीटर बनता है। वैसे ही ये जो हमने देखा कि वन मीटर सौ सेंटीमीटर होता है, वैसे एक सेंटीमीटर का मतलब होता है दस मिलीमीटर, मतलब एक सेंटीमीटर से भी छोटा यूनिट कौन सा है, दस मिलीमीटर का। मतलब एक सेंटीमीटर के अंदर भी ऐसे दस लाइन आपको देखने मिलेंगे, उसको बोलेंगे दस मिलीमीटर। समझ में आया? तो ये कुछ बेसिक चीज है जो आपको याद रखनी है, लर्न रखनी है, और इसी के हेल्प से हम लोग सीखेंगे। अब जैसे यहां पे एक रुपया इज इक्वल टू सौ पैसा दिया हुआ है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपको दिया हुआ है पांच रुपया, ठीक है, तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, ये फाइव रुपीज को मैं कैसे लिख सकता हूं, एक रुपए में सौ पैसे होते हैं तो पांच रुपए में कितने हो जाएंगे, पांच सौ पैसे हो जाएंगे। ठीक है, वैसे ही अगर आपको कोई बोला है कि फाइव पॉइंट थ्री फोर रुपया है तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, इसमें पांच रुपया है, ठीक है, और थर्टी फोर पैसे हैं। तो इसी प्रकार से हम लोग ये पॉइंट का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए प्रॉब्लम सेट मैं सीधा सीधा करवाता हूं और प्रॉब्लम सेट के जितने भी क्वेश्चन है, टोटल छह टाइप के क्वेश्चन है, इसको हम लोग सॉल्व कराएंगे, जो कि बहुत ज्यादा सिंपल होता है। तो कोई टेंशन लेने की तो जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल बस अच्छी तरीके से फोकस रहो, जो मैं चीजें एक्सप्लेन कर रहा हूं उसके ऊपर ध्यान दो, बाकी सब चीज सिंपल हो जाता है। ठीक है, चलिए शुरुआत करें वीडियो की। चलिए ओके, आ जाते हैं, सबसे पहले आ जाता है प्रॉब्लम सेट नंबर थर्टी नाइन। अब ये है क्या प्रॉब्लम सेट थर्टी नाइन में पहला क्वेश्चन है how many rupees and how many पैसे, कितना रुपया और कितने पैसे होंगे। तो सबसे पहले यहां पे देखो फिफ्टी एट पॉइंट फोर थ्री लिखा हुआ है, fifty eight point four three rupees, मतलब यहां पे फिफ्टी एट क्या है, फिफ्टी एट मेरा रुपीज है, तो फिफ्टी एट रुपीज हो जाएगा। और ये फोर्टी थ्री जो पॉइंट के बाद लिखा होता है वो पैसे होते हैं, तो फिफ्टी एट रुपीज और फोर्टी थ्री पैसे, खत्म कहानी। बस यही लिखना है आप लोगों को। पॉइंट के इस तरफ जो रहेगा वो रुपीज रहेगा, पॉइंट के इस तरफ जो रहेगा वो पैसे रहेगा। तो यहां पे क्या आ जाएगा बताओ, नाइन रुपीज थर्टी पैसे। शॉर्टकट लिख रहा हूं, आप लोग पूरा लिखना, ठीक है। यहां पे बताओ क्या आ जाएगा, टू रुपीज थर्टी पैसे, ठीक है। यहां पे क्या आ जाएगा बताओ, टू सॉरी टू रुपीज और ये थ्री है ना, थ्री है, टू पॉइंट थ्री रुपीज। तो टू पॉइंट थ्री का मतलब क्या होता है, टू पॉइंट थ्री का मतलब क्या होता है, टू पॉइंट थ्री जीरो होता है, मतलब थर्टी पैसे यहां पे भी आ जाएंगे। थ्री पॉइंट थ्री है ना, तो पॉइंट थ्री का मतलब थर्टी, ठीक है, याद रखना। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, ये टू पॉइंट थ्री जो लिखा हुआ है इसके आगे एक जीरो लिख दो तो ये टू पॉइंट थ्री जीरो टू point three दोनों का मतलब सेम ही है इन टर्म्स ऑफ मनी, पैसे के मामले में, तो ये सेम ही होगा। तो टू रुपीज थर्टी पैसे। तो इस प्रकार से आपने जो भी डेसिमल्स लिखे थे आपने उसको क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया। किसमें कन्वर्ट कर लिया, किसमें कन्वर्ट कर लिया दोस्तों, हमारा जो पैसे वाला चीज था, मतलब रुपीज और पैसे में हम लोग को लिखने बोला था, how many rupees and how many पैसे में लिखने बोला था, उसमें हम लोग ने क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया। सिंपल है कि नहीं दोस्तों, कितना इजी है, इससे ज्यादा कुछ सिंपल हो सकता है क्या, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट जाते हैं, how many rupees in decimal form. Decimal form में कितना रुपीज है वो लिखना हम लोग को, ठीक है। तो जैसे छह रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे लिखा हुआ है, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं बताओ, इसको मैं लिख सकता हूं six point two five, six rupees है और ट्वेंटी फाइव पैसे, मतलब सिक्स पॉइंट टू फाइव रुपीज, बराबर। इसको कैसे लिख सकता हूं, फिफ्टीन रुपीज सेवेंटी पैसे, मतलब फिफ्टीन पॉइंट सेवन जीरो रुपीज। आठ रुपया पांच पैसा, तो आठ रुपया इसको लिखेंगे हम लोग एट और पांच पैसा है मतलब एट पॉइंट जीरो फाइव, पांच पैसा ये फिफ्टी पैसा नहीं है, फिफ्टी होता तो फाइव जीरो लिखते, लेकिन ये पांच पैसा है मतलब जीरो फाइव, तो एट पॉइंट जीरो फाइव रुपीज, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे आप देखो ट्वेंटी टू रुपीज फोर पैसे, तो ट्वेंटी टू रुपीज मतलब ट्वेंटी टू और फोर पैसे मतलब twenty two point zero four rupees.
ठीक है। और यहाँ पे आप देखो 720 पैसे, 720 पैसा, तो 720 में पहली बात तो 700 पैसा अलग होगा, तो 700 पैसा मतलब 7 रुपया होगा, यानी 7 रुपया और 20 आगे मतलब 7.20 रुपीस। तो ये हो गया 720 पैसा या फिर 7.20 रुपीस। समझा दोस्तों, क्लियर है? इससे ज्यादा सिंपल और कुछ नहीं हो सकता। ऐसे कई सारे एग्जांपल्स आपके एग्जाम में पूछेंगे तो आप लोग बिंदास उसको सॉल्व कर सकते हो, करेक्ट? समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं, चलो अब देखो यहाँ पे how many metres and centimetre, कितने मीटर है और कितने सेंटीमीटर है वो लिखना है। तो देखो 58.75 मीटर है, मैंने आपको बताया था एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। तो सबसे पहली बात, जैसे यहाँ पे पॉइंट के इस तरफ वाला जो पार्ट है वो मीटर वाला पार्ट होता है, इस तरफ वाला सेंटीमीटर वाला। छोटा यूनिट हमेशा पॉइंट के इस तरफ होता है, राइट की तरफ होता है। तो ये 58 है, तो यहाँ पे लिख दो 58 मीटर और ये 75 जो है वो हो जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। तो 58 मीटर, 75 सेंटीमीटर। यहाँ पे आप देखो 9.30 है, मतलब 9 मीटर 30 सेंटीमीटर। यहाँ पे क्या हो जाएगा 0.3 है, मतलब 0 मीटर और 30.30 है ना, तो ये 30 सेंटीमीटर हो गया, तो 0 मीटर 30 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। फिर ये 0.3 मीटर है, तो ये हो जाएगा 0 मीटर और ये 3 मीटर लिखा हुआ है, 3 मीटर 0.3, 0.3 का मतलब क्या होता है 30 होता है, यानी कि ये भी 30 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखो 1.62 मीटर मतलब 1 मीटर और 62 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। एंड लास्ट में यहाँ पे 91.4 लिखा है, यानी 91 मीटर और ये पॉइंट के बाद 4 है, मतलब कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पॉइंट के बाद 4 है, यानी कि 40 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 91 मीटर 40 सेंटीमीटर। तो कितना इजी था, बस इसको हम लोग को मीटर में और सेंटीमीटर में लिखना था। कितना इजीली कर लिया, डेसिमल फ्रैक्शन को यूज करके हमने लिख दिया उसका आंसर, ठीक है। अब जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, जो कि है how many metres in decimal form. हम लोग को क्या लिखना है, बस डेसिमल फॉर्म में मीटर के फॉर्म में लिखना है, ओके। तो लिखा हुआ है वन एम और 50 सेंटीमीटर, मतलब 1 मीटर 50 सेंटीमीटर, मतलब कितना हो जाएगा 1 मीटर के लिए 1 और 50 सेंटीमीटर के लिए 0.50, तो ये हो गया। और इसमें किसमें लिखेंगे, बड़े यूनिट में लिखते हैं, यानी मीटर में लिखेंगे। How many metre पूछा है ना, तो मीटर में लिख दिया। इसको देखो 50 है, 50 मीटर 40 सेंटीमीटर मतलब 0.40 सेंटीमीटर, सॉरी सेंटीमीटर नहीं मीटर, माफ करना, मीटर ही लिखना है आपको, पूरा यूनिट आपका बड़ा ही वाला आएगा, मीटर में ही लिखना है, मीटर में ही पूछा है ना। 50 मीटर 4 सेंटीमीटर, तो 50 मीटर मतलब 50 पॉइंट और 4 सेंटीमीटर मतलब 04 मीटर, ठीक है। 40 होता तो 40 आता, 4 सिर्फ दिया हुआ है तो 4 मतलब क्या होता है 04 होता है, करेक्ट। अब यहाँ पे देखो 734 सेंटीमीटर, तो 734 में सबसे पहले तो ये 7 जो है पॉइंट में जाएगा तो 7 मीटर हो गया और 34 सेंटीमीटर मतलब 0.34 मीटर, तो 7.34 मीटर हो गया। 70 सेंटीमीटर है तो 70 सेंटीमीटर इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली कितना आएगा 0.7, क्योंकि मीटर है ही नहीं तो 0 मीटर और बीच में पॉइंट और कितना है ये 7 नहीं है, कितना है 10 है ना, माफ करना मैंने थोड़ा सा ठीक से देखा नहीं, 10 सेंटीमीटर है तो 10 सेंटीमीटर 0.10 मीटर, खत्म खत्म कहानी। कितना सिंपल था, है कि नहीं? बस आपने क्या किया, इस चीज को मीटर में कन्वर्ट करके लिख दिया, ठीक है। अब देखो और एक क्वेश्चन पूछा है ऐसे ही, how many centimetre and how many millimetre, MM लिखा हुआ है, एमएम मतलब मिलीमीटर, तो कितना सेंटीमीटर है और कितना मिलीमीटर है ये हम लोग को लिखना है। बहुत सिंपल होता है। तो देखो सबसे पहले 6.9 सेंटीमीटर है, तो जो इस तरफ है वो आपका सेंटीमीटर हो जाएगा, तो 6 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। और ये 0.9 लिखा हुआ है मतलब 9 मिलीमीटर। फिर देखो नेक्स्ट 20.04 है, तो 20 सेंटीमीटर और 4 मिलीमीटर, ठीक है। फिर ये 0.8 है, तो 0 सेंटीमीटर और ये 8 मिलीमीटर, ठीक है। बहुत सिंपल है, बस लिखते जाना है। इस साइड वाला 0 है मतलब 0 सेंटीमीटर, ठीक है। और आगे जब जाओगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, 0.5 था तो ये सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो 0.5 मिलीमीटर हो जाएगा। करेक्ट है, क्लियर? यहां तक आपको समझ में आ गया होगा तो कोई परेशानी नहीं। तो बस एक क्वेश्चन है, question number 6, and this is your homework today, तो जरूर से कर लेना। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या है, बहुत सिंपल है, तो जरूर से कर लेना। तो इसी के साथ आज का जो वीडियो है ये मैं समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा आपको अच्छा लगा होगा हमारे ये वीडियो देख के, और बहुत सारे बच्चों को यह वीडियो को शेयर करके बताइएगा कि यार कितना बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पे सब चीज पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो please share to everyone, video पसंद आए तो लाइक करना, शेयर जरूर से करना अपने दोस्तों के साथ, और पहली बार आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye बच्चे लोग।